hello dosto, welcome back to the channel. दोस्तों मेरा नाम है हर्ष और आज की इस वीडियो में हम इंश्योरेंस के बारे में बात करेंगे। जो इंश्योरेंस हमें कंपनी प्रोवाइड करती है उसके बारे में बात करेंगे एंड then जो ऑनलाइन में इंश्योरेंस पॉलिसीज़ अवेलेबल हैं उनकी बात करेंगे एंड then फिर लास्ट में हम जो ऑफलाइन तरीके से जो इंश्योरेंस करवाते हैं उसकी बात करेंगे। तो दोस्तों ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव एंड इंटरेस्टिंग होने वाली है। इस वीडियो को देख करके शायद आपके थोड़े पैसे भी बच जाएं। तो दोस्तों आइए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कंपनी पे इंश्योरेंस की, जो कंपनी वाले हमें प्रोवाइड करते हैं। दोस्तों जब भी हम गाड़ी खरीदने जाते हैं शोरूम पर, मैं triber की बात कर रहा हूँ और क्योंकि triber triber का ही एक्सपीरियंस है बाई करने का मेरे पास। तो triber जब हम लेने गए थे शोरूम पे, तो जब उन्होंने कोटेशन दिया हमें, तो कोटेशन में उन्होंने इंश्योरेंस का हमें बताया था ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, जो उनका टाई अप था जिस कंपनी के साथ में, रेनो मार्च करके कोई कंपनी थी, उसका इंश्योरेंस वो हमें दे रहे थे। एंड काफ़ी सारे अच्छे एड ऑन्स थे उसमें, जैसे कि इंजन कवर था, की लॉस्ट कवर था एंड वगैरह कुछ कवर्स थे उसमें। ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का उन्होंने मुझे बताया कि ट्वेंटी फाइव थाउजेंड आपका ये आएगा। तो फिर मुझे थोड़ा ज़्यादा लगा एंड फिर कोटेशन लेके तो मैं घर पे आ गया था। फिर मैंने और भी बाहर तरीके पता किए कि और भी क्या इंश्योरेंस कहाँ से हम करवा सकते हैं। तो मुझे पॉलिसी बाज़ार का कहीं से पता चला, पॉलिसी बाज़ार डॉट कॉम का ऑनलाइन पॉलिसी। तो फिर मैंने सर्च किया एंड जब मैंने गाड़ी के डिटेल्स उसमें फिल किए तो कुछ कोटेशंस आए मेरे सामने, कुछ कंपनीज के नाम आए एंड उसमें सबसे पहला नंबर पे था यूनाइटेड इंडिया इंश्योरेंस कंपनी का, जो कि कंपनी वाले इंश्योरेंस से मुझे टोटल नाइन नाइन थाउजेंड रुपये कम मिल रहा था। इसमें बस एक ही एड ऑन था, वो था ज़ीरो डेप्रिसिएशन का एंड उसके अलावा कोई भी एड ऑन नहीं था। इसमें ना तो इंजन प्रोटेक्शन कवर था एंड ना ही बाकी कुछ कवर था, जैसे कि की लॉस्ट कवर एंड वगैरह वगैरह, ऐसा कुछ कवर नहीं था। तो ये मुझे सिक्सटीन थाउजेंड का पड़ा था एंड फिर मैंने उसको करवा लिया था, वही इंश्योरेंस हमने ले लिया था। एंड ये बात हमने शोरूम पे नहीं बताई थी कि हमने इंश्योरेंस ऑलरेडी करवा लिया है गाड़ी का। तो जब मैं गाड़ी की डिलीवरी लेने गया बुकिंग के बाद, तो उन्होंने कहा कि सर इंश्योरेंस का ट्वेंटी फाइव थाउजेंड है। तो मैंने जब उनसे कहा कि नहीं, मैं बाहर से करवा लूँगा इंश्योरेंस, आप मुझे इंश्योरेंस नहीं चाहिए कंपनी का। तो फिर उन्होंने कहा कि नहीं सर, आप triber में इंश्योरेंस आप बाहर से नहीं करवा सकते, आपको कंपनी का ही इंश्योरेंस लेना पड़ेगा। तो मैंने कहा अच्छा।
फिर मैंने उनको बताया कि नहीं सर, मैंने तो इंश्योरेंस पहले से ही करा लिया है। तो जब ये बात उन्होंने उसने सुना, सर्विस वो जो सेल्स के मैनेजर थे वो, तो उन्होंने कहा ठीक है सर के मैं अपने सीनियर से एक बार बात कर लेता हूँ। तो पता नहीं उन्होंने किसको मैसेज किया, टेक्स्ट किया, किसको फ़ोन किया। एंड थोड़ी देर बाद उन्होंने कहा कि ठीक है सर, आप इंश्योरेंस आपने बाहर से करवा लिया है तो आप बेशक अब गाड़ी लेके जा सकते हैं। तो ऐसा कुछ एक्सपीरियंस था मेरा। एंड अब बात कर लेते हैं क्लेम्स की, कि क्लेम मैंने कैसे किया। आप अब तो यहाँ तक तो आपको पता चल गया होगा कि मैंने इंश्योरेंस अपना बाहर से करवाया था पॉलिसी बाज़ार से। दोस्तों अगर आप मेरी चैनल पे पहले से बने हैं तो आपको पता होगा कि मैंने एक वीडियो पोस्ट किया था जिसमें मैंने बताया था कि ड्राइवर साइड का डोर मेरा चेंज हुआ है triber का, एंड वो मैंने इंश्योरेंस में क्लेम किया था। तो जब मैंने क्लेम किया इंश्योरेंस का तो मुझे कहीं पर भी जाना नहीं पड़ा, कोई हार्ड कॉपी मुझे सबमिट नहीं करनी पड़ी। बस पॉलिसी बाज़ार के एक ऐप पे मैंने वीडियो बना करके अपलोड कर दिया एंड फिर with in twenty four hours surveyor ने उसको अप्रूव भी कर दिया हमारा क्लेम को। एंड then work भी, काम भी दो तीन दिन में हो गया था हमारा। एंड इसमें कोई भी दिक्कत हमें नहीं आई, कोई भी एकदम जो हैसल फ्री है कुछ वैसा ही हुआ था। लेकिन हाँ, डॉक्यूमेंट्स आपको इसमें बहुत सारे सबमिट करने पड़ते हैं, जैसे क्लेम का इंटीमेशन फॉर्म, क्लेम फाइल का फॉर्म, एंड ये सब आपको फिल करने पड़े पड़ते हैं, जिसकी वजह से थोड़ा सा ये जो कंपनी का इंश्योरेंस है उससे थोड़ा सा ये हेक्टिक हो जाता है, थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है ये। एंड दोस्तों जो क्लेम के बाद जो रीइंबर्समेंट है वो मुझे आया था अराउंड दो महीने के बाद। तो यहाँ पर एक डाउन साइड इसका ये भी है कि इसमें रीइंबर्समेंट में आपको थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है। मेरा तो दो महीने के बाद आया था, लेकिन उनके ऑफिशियल साइट पे ये मेंशन था कि विद इन थ्री वर्किंग डेज आपका रीइंबर्समेंट हो जाता है, बट पता नहीं ऐसा क्यों हुआ। एंड वही चीज़ अगर आपकी कंपनी वाली इंश्योरेंस होती तो आपको वहाँ पर रीइंबर्समेंट का सवाल ही नहीं होता, क्योंकि आपको पैसे ही नहीं पे करने पड़ते, वो सब कैशलेसली वो कंपनी उससे समझ लेती आपके शोरूम से। आपको सिर्फ क्लेम के फाइल के चार्जेस पे करने पड़ते जो कि हज़ार पंद्रह सौ रुपये होते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आपने देखा कि कैसे क्लेम में भी थोड़ा सा इजी ही है ऑनलाइन में जो हम करवाते हैं। एंड ऑफलाइन की बात करें तो मुझे नहीं लगता कि आज के टाइम में कोई भी ऑफलाइन जाके अपनी गाड़ी का इंश्योरेंस करवाता है। अगर आप ऑफलाइन जाके करवाते भी हैं तो भी आपको उसमें बहुत टाइम लग जाता है। जैसे कि अगर आपका इंश्योरेंस क्लेम किया तो सबसे पहले आपको आपकी कंपनी के ऑफिस में जाके उनको इंटीमेशन देना होता है कि गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया है। फिर सर्वेयर आते हैं, अभी तो कोविड चल रहा है तो सर्वेयर्स भी उतने ज़्यादा एक्टिव नहीं हैं।
एंड बाई चांस वो आते भी हैं तो एक दो दिन के बाद आएंगे, फिर वो गाड़ी को सर्वे करेंगे, फिर वो कंपनी को अपना वो देंगे कि आप काम शुरू करो, उनको बता देंगे शोरूम वालों को। एंड then फिर आपकी गाड़ी पे काम स्टार्ट होता है। काम स्टार्ट होने के बाद आपको पैसे भी फिर पे करने पड़ते हैं। एंड then reimbursement कराने के लिए भी आपको बिल को अलग से ऑफिस में लेके जाना पड़ता है या उनको पोस्ट करना पड़ता है कुरियर के थ्रू, जिसके बाद आपका रीइंबर्समेंट वगैरह होता है। तो ऑफलाइन जाके तो बहुत कम ही लोग करवाते होंगे, लेकिन मैं बता दूं ये उतना ज़्यादा हैसल नहीं, हैसल फ्री एक्सपीरियंस आपको नहीं मिलेगा इसमें ऑफलाइन में। अभी तक अभी तो ज़्यादा लोग या तो ऑनलाइन पॉलिसी करवाते हैं या फिर जो कंपनी रिकमेंड करती है वही करवाते हैं। एंड दोस्तों, कंपनी से जब आप इंश्योरेंस करवाते हैं तो आपको एक कंप्लीट पीस ऑफ माइंड होती है एंड आपको कोई भी झंझट नहीं होती है कुछ भी करवाने की। आपको बस क्लेम के टाइम में आपकी गाड़ी शोरूम पे छोड़ देनी होती है and then rest of the things वो खुद ही हैंडल कर लेते हैं शोरूम वाले ही। एंड ऑनलाइन में एक दिक्कत ये भी है कि आपको एकदम सटीक जो भी है एकदम बढ़िया से सब खुद से डिटेल्स बहुत बार रीचेक करके फिर सबमिट करने पड़ते हैं। बहुत सारे फॉर्म होते हैं जो आपको फिल करने पड़ते हैं। एक इंटीमेशन फॉर्म होता है एंड मुझे तो इतने फॉर्म्स थे याद भी नहीं आ रहे जो जो फिल करके ऑनलाइन मुझे सबमिट करने पड़े थे। तो दोस्तों, अगर आप एक हैसल फ्री एक्सपीरियंस चाहते हैं तो नो डाउट आप कंपनी का ही लीजिए। एंड अगर आप थोड़ा खुद से भी चीज़ें कर सकते हैं, जैसे कि अगर आप खुद से भी फॉर्म फिल करके एंड सबमिट कर सकते हैं, थोड़ा सा अगर आप बिज़ी नहीं है, आपका बिज़ी शेड्यूल नहीं रहता है उतना, तो आप Online Insurance भी ले सकते हैं। हालांकि उसमें आप कुछ एड ऑन्स करवा लीजिएगा, जैसे कि lost cover and engine protection cover, ये कुछ कवर्स होते हैं जो आप करवा लीजिएगा अगर आप ऑनलाइन करवा रहे हैं तो। इसमें थोड़े से पैसे ऐड होंगे, लेकिन जितना कंपनी इंश्योरेंस आपको बताती है उससे तो कम ही रहेगा ये। एंड इसमें इंश्योरेंस जब क्लेम करते हैं तो वो थोड़ा सा रीइंबर्समेंट में टाइम लगता है ऑफलाइन। तो दोस्तों, ये तो हो गई इंश्योरेंस की क्लेम एंड कवर की बात। एंड अब बात करते हैं मैंने अपना सेकेंड ईयर का, जो ये, ये ओन डैमेज तो वन ईयर का ही था मेरा। एंड अगर सेकेंड ईयर में मैंने इसको फिर से करवाया है रिन्यू, एंड फिर से मैंने पॉलिसी बाज़ार से ही करवाया है। इस बार कंपनी चेंज हो गई है, इस बार मेरी कंपनी है न्यू इंडिया एश्योरेंस कंपनी। ये मुझे टोटल पड़ गया सिक्स थाउजेंड का। एंड इसके लिए मैंने कंपनी में कोटेशन लिया ही नहीं था शोरूम पे।
एंड मैंने डायरेक्ट ही इसको रिन्यू कर लिया था पॉलिसी बाज़ार डॉट कॉम से ही। एंड पिछली इंश्योरेंस की तरह ही इसमें कोई कवर नहीं है, engine protection cover and key lost cover and कुछ भी एड ऑन नहीं करवाया है मैंने। लेकिन अगली बार जब मैं इंश्योरेंस अपना करवाऊंगा रिन्यू थर्ड ईयर में, तो मैं ज़्यादा से ज़्यादा एड ऑन्स करवाने की कोशिश करूंगा इसमें। जो इंजन कवर है एंड की लॉस्ट कवर है वो सब मैं करवाने की सोच रहा हूँ जब मैं अगले साल इसका रिन्यू करवाऊंगा। तो अभी तो इसका सेकेंड ईयर का रिन्यू करवाए हुए मुझे हुए हैं अराउंड कुछ पंद्रह बीस दिन हो गए हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा अब तक कि आपको इंश्योरेंस कौन सा लेना है। एंड एक बार फिर से मैं आपको अच्छे तरीके से बता देता हूँ। तो दोस्तों अगर आप बिल्कुल हैसल फ्री एक्सपीरियंस चाहते हैं, अगर कोई भी आपको एकदम पीस ऑफ माइंड वाला एक्सपीरियंस चाहिए, तो आप कंपनी का ही इंश्योरेंस लीजिए, क्योंकि उसमें एड ऑन्स भी होते हैं एंड <clears throat> आप एकदम बिल्कुल टेंशन फ्री होके गाड़ी अपने सर्विस सेंटर या वर्कशॉप पे रख सकते हैं एंड उसके बाद वो फिक्स कर देते हैं एंड आपको पैसे भी नहीं पे करने पड़ते हैं जो भी काम होता है आपका आ, वो क्लेम फाइल का छोड़ के। एंड इसमें आपको कितना भी ज़्यादा क्लेम हो आपको पैसे नहीं देने पड़ते हैं। एंड वहीं अगर आपका Online Insurance है या जो जिसका टाई अप नहीं है आपकी कंपनी के साथ में, अगर वहाँ से आप इंश्योरेंस करवाते हैं, जैसे कि अगर आप बाहर से ऑनलाइन करवाते हैं, आईसीआई लॉम्बार्ड का I think सभी रेनो की Dealership पे टाई अप है, मैं सिर्फ रेनो की ही बात कर रहा हूँ यहाँ पे इंडिया में। तो आईसीआईसीआई लॉम्बार्ड जो है वो आप बाहर से भी करवा सकते हैं, वो भी कैशलेस की सुविधा आपको मिल जाएगी रेनो पे। एंड आप वहाँ से भी कैशलेस ले सकते हैं ऑनलाइन पॉलिसी बाज़ार के थ्रू भी। एंड वहीं पर अगर आपकी कोई गवर्नमेंट कंपनी है जैसे कि United India and New India Assurance company, तो इसमें आपको जितना भी खर्च होगा, मान लीजिए बीस, पच्चीस, पचास या एक लाख, पहले आपको पैसे देने ही पड़ेंगे उसके, फिर कंपनी आपको रीइम्बर्स करेगी कुछ दिनों के बाद। एंड ये गवर्नमेंट की कंपनीज होती हैं तो थोड़ा बहुत तो टाइम लग जाता है क्लेम आपका रीइम्बर्समेंट आने में। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही था। एंड दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। एंड कोई भी सुझाव या सजेशंस आप मुझे देना चाहते हो वो कमेंट्स में जाके नीचे आप मुझे दे सकते हैं। एंड दोस्तों आपके जो कमेंट्स मैं पढ़ता हूँ वो मुझे काफ़ी खुशी होती है एंड काफ़ी थोड़ा सा एक मुझे मोटिवेशन भी मिलता है आपके कमेंट्स पढ़ के। एंड दोस्तों मेरी अगली वीडियो मैं सोच रहा हूँ क्लेम के जो प्रोसेस है आपका उसके ऊपर मैं वीडियो बनाऊँ, तो आपकी क्या राय है उसके ऊपर आप मुझे कमेंट्स में बताइए। एंड आप मुझे ये भी बता सकते हैं कि मेरी अगली वीडियो किस टॉपिक पे होनी चाहिए। तो बस दोस्तों वीडियो में यहाँ तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।